अगर मैं आपसे पूछू कि आपके लिए जीवन में सबसे ज़्यादा इंपोटेंट क्या है तो आप कहोगे कि पैसा या सक्सेस लेकिन ये तो सेकंडरी चीज है प्रैमिरी है आपका खुद का शरीर क्योंकि अगर आपका शरीर हैल्दी होगा तो आप जीवन में कुछ भी अचीव कर सकते हो आप बिना डिफिकल्टी के कुछ भी काम कर सकते हो हमारे शरीर के हर एक गोडी पार्ट बहुत ही इंपोटेंट होता है और उस पार्ट का एक स्पेसिफिक फंक्शन होता है जैसे अपने हाथों से आप कुछ भी काम कर सकते हो पैरों की मदद से चल सकते ह लेकिन क्या आपको पता है कि हमारे शरीर के कुछ ऐसे भी अंग होते है जो हमारे पास किसली है और उनंग का क्या गाम होता है ये आपको पता ही नहीं है और शायद आपने कभी जानने की कोशिश भी ना की हो जैसे आपकी आँखों के कौने में मौझूद इस छोटी सी चीज पर क्या आपने कभी गोर किया है आखिर क्या काम होता है इस चीज का और अगर ये चीज नहीं भी होगी तो क्या फरक पड़ने वाला है हमारे जीवन पर इस वीडियो में मैं आपको ऐसे तीन बोड़ी ओर्गन के बारे में बताने वाला हूँ जिसके बारे में आपको पता भी नहीं है कि वो कितने इंपोटेंट है आपकी आखों की आईलेड हेर जो होती है ये वाली ये तो आप जानते ही होंगे कि ये आईलेड हेर आपकी आखों को बार से आने वाली डश्ट से बचाता है लेकिन आईब्रोज का क्या काम होता है? देखा जाए तो अगर ये नहीं भी होगी तो कोई फरक नहीं पड़ेगा देखने में खराब लगेगा वो तो बात की बात है पर क्या इस तो कोई important function होता है हमारे शेरीर में तो इसका जवाब है हाँ eyebrows बारिश के पानी और पशीने को आँखों में जाने से रोकता है पर अगर आप ये जानना चाते हो कि ये बारिश के पानी और पशीने को कैसे आँखों में जाने से रोकता है तो ये देखो आपकी eyebrows की shape कुछ ऐसी होती है और इसी वज़ा से जो पानी उपर से आता है वो इस शेप के जरिये साइड से होकर निकल जाता है और आपकी आँखों में नहीं जाता है ये तो हो गया इसका function लेकिन अब हम ये जान लेतेगी अगर हमारे पास eyebrows नहीं होगी तो क्या होगा दरसल होगा कुछ यूँ कि पशीना जो उपर से आ रहा है उसमें नमक होता है जो की सीधा हमारी आँखों में जाएगा और हमें तकलीफ होगी जिससे हमारी आँख भी खराब हो सकती है इसी लिए हमारे intelligent शरीर ने eyebrows मनाई जिससे हम बारिश के पानी और पशीने में देख सकें और हमारी आँखे सुरक्षित बची रहे आपकी आँखों के इस पार्ट पर क्या आपने कभी गोर किया है इसी का नाम है पिलिका सेमिलर नरिस ज़्यादा तर लोग इस पर ध्यान भी नहीं देते और बहुत को लगता है कि एक useless बोड़ी पार्ट है पर ये आपके शरीर के सबसे जरूरी अंगों में से एक है आप जब भी सुबह उठते हो तो आप अपनी आँखों में इस गंदी सी चीज को तो देखते ही होंगे इसे रीहम कहते है जो दिन भर की गंदकी आपकी आँखों में जाती है रात भर में वो आपकी आखों के कौने में आकर जमा हो जाती है और उसी को आप सुवे सुवे अपनी आखों में देखते हो इसी गंदकी को इखटा करता है Plika Semi-Lanaris ये इतना important इसली है क्योंकि ये आपकी आखों में से गंदकी को निकालता है और आपकी आखों को डस्ट से सुरक्षित रखता है जिससे आपका विजन ख्राब नहीं होता यूविला आपके मुँ में लटकी हुई इस चीज को कहते है क्या ये आपके कोई काम की है? इसके बारे में तो लोग सोचते ही नहीं दरासल ये आपके शरीर के अंदर के काम काज के लिए बहुत ही जरूरी बोड़ी पार्ट है ये हवा से होने वाले इंफेक्शन से आपको बचाती है जब भी कोई खदरनाक बैक्टिरिया आपके मुँ से आपके शरीर में एंटर करने की कोशिश करता है तब ये युविला उसे रोकता है जब कोई बहुत ही शक्तिसाली बैक्टिरिया आपके शरीर में गुशने की कोशिश करता है तब युविला उसे रोकने के लिए फैल जाता है क्योंकि उस बैक्टिरिया से लड़ने के लिए युविला पूरी चान लगा देता है बचाते हैं अगर आप वीडियो के एंड तक पोची गए हो तो प्लीज वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जड़ूर से कर देना